हाय, मैं हूं योशु, मायापुरी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है। कोरोना वायरस के चलते क्योंकि थिएटर्स बंद है, कई फिल्म मेकर्स अपनी फिल्म ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज कर रहे हैं। वहीं बताया जा रहा था कि Salman Khan की मूवीज़ भी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ हो सकती हैं, लेकिन अब नई खबर सामने आई है कि सलमान चाहते हैं कि उनकी सारी मूवी थिएटर्स में ही रिलीज़ हो, ना कि ओटीटी प्लेटफॉर्म पर, जैसे राधे और कभी ईद कभी दिवाली, ये दोनों ही थिएटर्स पर ही रिलीज़ की जाएंगी। बॉलीवुड एक्टर कार्तिक आर्यन ने एक मल्टी करोड़ डील को कैंसिल कर दिया है एक ब्रांड के साथ, क्योंकि वो ब्रांड एक चाइनीज़ ब्रांड था। जी हाँ, और वो उनको बनाता है सबसे पहला बॉलीवुड स्टार जिन्होंने ऐसा डील कैंसिल किया। कार्तिक आर्यन ने ये ड्रास्टिक स्टेप इसलिए उठाया क्योंकि इंडो चाइना में जो टेंशन चल रही है उसके वजह से गवर्नमेंट ने भी कई ऐप्स बैन कर दिए जो चाइनीज़ थे। वहीं कार्तिक आर्यन अपना बिट कर रहे हैं। सुशांत सिंह राजपूत की आत्महत्या के बाद एक बिहार में लोकल एडवोकेट ने Salman Khan और Karan Johar के अगेंस्ट एफआईआर दर्ज की थी, लेकिन बता दें कि बिहार के कोर्ट ने ये केस वहीं पर रिजेक्ट कर दिया है। अब वो एडवोकेट जिन्होंने ये केस फाइल की थी वो कह रहे हैं कि वो इस केस को लेकर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाएंगे। ऋतिक रोशन की मूवी क्रिश फोर में प्रियंका चोपड़ा तो नज़र नहीं आने वाली है, लेकिन ऐसा लगता है कि ऋतिक रोशन के साथ शाहरुख खान भी इस फिल्म का पार्ट होंगे। वेल, वो ऑन स्क्रीन तो नज़र नहीं आएंगे, लेकिन ऑफ स्क्रीन उनकी जो रेड चिलीज़ की टीम है वो इस मूवी की वीएफएक्स को हैंडल करेगी। बताया जा रहा है कि क्रिश फोर काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, एज इसमें टाइम ट्रैवल दिखाया जाएगा और साथ ही जादू को भी वापस लाया जाएगा। बॉलीवुड एक्ट्रेस जाह्नवी कपूर की छोटी बहन खुशी कपूर का एक कॉलेज वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें उनको हम बोलते हुए देख सकते हैं कि पहले वो अपने दम पर इस इंडस्ट्री में मार्क बनाना चाहती है, तब जाके वो अपनी फैमिली के साथ काम करते हुए नजर आएंगी। वेल, ये वीडियो इंटरनेट पर इसलिए वायरल हो रही है क्योंकि आजकल नेपोटिज्म का डिबेट काफ़ी चल रहा है और सुर्खियों में बना हुआ है। कोरोना वायरस के पेंडेमिक के चलते बड़े-बड़े स्टार्स, यहाँ तक कि छोटे-छोटे स्टार्स भी हेल्प कर रहे हैं और डोनेशंस कर रहे हैं। अब हाल ही में वरुण धवन ने 200 डांसर्स के अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करे हैं। वरुण धवन को पर्सनल लेवल पर डांसर से एक अटैचमेंट है, एज उन्होंने एक डांस मूवी की थी A B C D anybody can dance, जिसकी फ्रेंचाइजी में तीन मूवी शामिल है। शो ब्रीथ का सेकंड सीजन सामने आ चुका है, जिसका नाम है ब्रीद इनटू the shadows. बताया जा रहा है कि इसमें अभिषेक बच्चन ने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी है। इसके रिव्यूज़ भी काफ़ी पॉजिटिव आ रहे हैं। अभिषेक बच्चन इस सीरीज़ में एक साइकाइट्रिस्ट का रोल निभा रहे हैं, जिसकी बच्ची गायब हो जाती है और तमाम कोशिशों के बाद भी और पुलिस केस करने के बाद भी वो मिल नहीं पाती है।
Ajay Devgn की मूवी मैदान की रिलीज़ डेट हाल ही में सामने आई थी। वहीं अब बताया जा रहा है कि मैदान की शूटिंग अभी तो नहीं होने वाली और ऐसा भी कहा जा रहा है कि मैदान के सेट को गिराने की प्लानिंग चल रही है मुंबई में। गवर्नमेंट ने तो शूटिंग की परमिशन दे दी है, लेकिन फ़िल्म मेकर्स और एक्टर एक्ट्रेसेस ये शूट करने को तैयार नहीं है कोरोना वायरस के बीच, इसीलिए शूटिंग के सेट को गिराने की तैयारी चल रही है। nana patekar, जिनको हमने काफ़ी टाइम से बॉलीवुड फ़िल्मों में नहीं देखा, उनको हाउसफुल फोर का पार्ट बनाया जा रहा था, लेकिन तनुश्री दत्ता के एलिगेशंस की वजह से, मी टू के आरोप की वजह से उनको फ़िल्म से बाहर निकाला गया। अब बताया जा रहा है कि nana patekar जल्द ही ओटीटी प्लेटफॉर्म पर एक वेब सीरीज़ करने जा रहे हैं और अपना जलवा दिखाएँगे। ये वेब सीरीज़ में 20 एपिसोड्स होंगे जिसमें वो एक स्पाई मास्टर का किरदार निभाएँगे। कल ही दीपिका पादुकोण की इंस्टाग्राम फैमिली हुई 50 मिलियन के आसपास। वहीं बता दें, अब श्रद्धा कपूर की फ़ैन फॉलोइंग भी इंस्टाग्राम पर 50 मिलियन हो चुकी है। बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ की बात करें तो सिर्फ़ तीन चार ऐसे सेलिब्रिटीज़ हैं जिनका अकाउंट ऐसा है जिनमें 50 मिलियन से ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, और वो है प्रियंका चोपड़ा, विराट कोहली, दीपिका पादुकोण और अब श्रद्धा कपूर।
आज के लिए इतना ही। latest bollywood news और हॉट गॉसिप के लिए सब्सक्राइब करें Mayapuri Cut.